तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को सबस्क्राइब करने हैं आपको अपनी डिवाइस की स्क्रीन पर आजाना है उसको उपन कर लेना है उपन करने के बाद जिस अप में प्रॉब्लम आ रही है उसको यहां पर सिंपली सर्च कर लेते हैं तो आपको सर्च कर लिया मैंने अपको सर्च करने के बाद यहां पर आप अपडेट को उप्शन द जाना है setting पर आने के बाद निचे scroll down करना है और यहां पर एक option हमें show होगा हमारे setting में apps का तो apps वाले option पर click कर देते हैं इस पर click करने के बाद यहां पर एक option आएगा manage apps का इस पर click कर देना है manage apps में click करने के बाद यहां पर हमें सारे apps शोओंगे यहां पर हमें उस app को search से पहले स्टोरेज पर जाने है स्टोरेज पर आने के बाद स्टोरेज का क्लेर कैच कर देना है आपको यहां से स्टोरेज का क्लेर कैच करना है और क्लेर डाटा मत कीजेगा उसे आपका डाटा यह डिलीट हो जकते हैं इसके बाद परमिशन पर आना है और सारी परमिशन वन वाइबन इनेबल कर देनी है ध्यान रखना कि कोई भी परमिशन यहां से डिनाई नहीं करनी है तो वन वाइबन सारी परमिशन यहां से इनेबल कर देता हूं अधर परमिशन पर जाता हूं यहां पी सारी परमिशन इनेबल कर देता हूं आपको भी सेम स्टैफ फोलो करना है जो मैं कर रहा हूं जिससे आपकी problem solve हो जाए तो अधर permission में भी सारी permission मैंने लगबग enable कर दी है इसके पाद निचे scroll down करना और यहां पर को option देखेगा रिश्टिक data usage का तो यहां पर wifi और mobile data show हो रहा है तो इन दोनों को हमें यहां से enable कर देना है wifi और mobile data को enable करने के बाद निचे scroll down करना और यहां पर टुले default option देखेगा इस पर क्लिक कर देना इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर फोर्स्टोप कर देखेगा अपने आपको एक पर रिस्टार्ट करें रिस्टार्ट करने के बाद ट्राय किजेगा आपके सारी प्राब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी तो वीटियो का लाइक जुरूर करें